हेलो गाइड्स opelectronics में आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे हो दोस्तों? आशा करता हूँ बहुत अच्छे अच्छे रहोगी। तो गाइड्स आप देख सकते हैं जो कंपनी का सेलोडा कंपनी का ट्वेंटी वन इंच का जो सी आर टी है, इसका PROBLEM ये है, इसमें RED CATHODE इसका SHORT हो रहा है। तो गाइड्स इसमें RED COLOR जो SHORT हो रहा है इसका, इसके पिक्चर ट्यूब से SHORT हो रहा है। तो गाइस इसको ही आज रिपेयरिंग करके आपको दिखाएंगे कि आप कैसे पहचानेंगे कि इसका जो बोर्ड से ख़राबी है या फिर पिक्चर ट्यूब से है। तो गाइड्स आज का जो टॉपिक है इसी के ऊपर होने वाली है। तो प्लीज़ गाइड्स वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर जुड़े रहिए। तो अभी देख सकते हैं आप इसका पिक्चर सही है, लेकिन ये क्या होता है, चलते चलते क्या होता है, रिटेक्स लाइन और रेड स्क्रीन होके आ रहा है। ओके, तो आज इसको ही दिखाएंगे आपको कि इसमें आप कैसे पहचानेंगे कि इसका बेस ख़राब है, यानी बेस बोर्ड ख़राब है या फिर इसका पिक्चर ट्यूब ख़राब है। तो गाइड देखते हैं पूरा वीडियो, स्किप मत कीजिएगा, आपको रिक्वेस्ट करते हैं क्योंकि यहाँ से आपको बहुत नॉलेज मिलने वाली है। आप पूरा ध्यान से देखिए। तो देखिए गाइड्स चलते चलते रिटेक्स लाइन और रेड स्क्रीन हो गया। आप क्या करेंगे गाइड्स, इसका ऐसी हालत में आपको इसका जो बेस का बेस बोर्ड में जो वोल्टेज रहता है रेड ग्रीन और ब्लू कैथोड, इसका जो वोल्टेज है ये वोल्टेज आपको मेजर करना पड़ेगा कि इसका वोल्टेज सही आ रहा है फिर नहीं। तो देखिए फर्स्ट टाइम मैं आपको इसका वोल्टेज मेजर कर दिखाऊंगा कि इसका वोल्टेज में क्या फ़र्क आ रहा है। तो गाइड्स मीटर को मैं पोजीशन में रख रहा हूँ जैसे आपको दिख दिख सके कि इसमें वोल्टेज कितना दिखा रहा है। ओके, तो आप फाइनली आपके पास जब ऐसा कंडीशन आएगा तो फाइनली आप सेट में लाइन देखिए इसको, यानी जो जब PROBLEM आएगा तब आपको देखना पड़ेगा कि इसका जो RED CATHODE, ग्रीन कैथोड और ब्लू कैथोड, यानी तीनों जो कलर का कैथोड का वोल्टेज है वो सही आ रहा है या फिर नहीं। तो देख लो गाइड्स, इसमें जो ब्लू कैथोड में मेजर कर रहा हूँ तो इसके लिए मल्टीमीटर को आपको 200 के रेंज में सिलेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि 200 के नीचे रहेगा वोल्ट। तो देखिए 105 वोल्ट आ रहा है ब्लू में। ओके, इसका ब्लू कैथोड ब्लू कलर सही है। अब क्या हो रहा है, इसमें RED COLOR देखेंगे तो देख लो गाइड्स इसमें RED COLOR नील है, यानी कुछ भी नहीं है। और ग्रीन कलर आप देख सकते हैं 107 है, वो भी है, लेकिन RED COLOR नहीं है। ओके, तो देख सकते हैं आप इसमें RED COLOR नहीं आ रहा है। तो क्या करेंगे गाइड्स, लाइन देके ही आपको खोलना मत, ऐसी लाइन इसका खोलना मत, लाइन देखिए आपको खोल खोलना पड़ेगा। तो अब देखिए मैंने मैं जब खोल लिया इसको तब देखिए RED COLOR इसका कितना आ रहा है। तो देख सकते हैं आप गाइड्स सिक्सटी, सिक्सटी वन तक RED COLOR आ गया। और देखिए ब्लू कलर कितना आ रहा है, देखिए सिक्सटी टू, ब्लू कलर भी सेम है। और जो हमारा ग्रीन कलर है वो भी सही आ रहा है। तो आप, आपको मालूम हो गया कि हमारा जो PROBLEM है वो कहाँ पे है। तो हमारा जो PROBLEM है वो पिक्चर ट्यूब में है, क्योंकि गाइड्स ट्यूब में लगाने वक्त तब जब ट्यूब में लगा था तब शॉर्ट हो रहा था, अब जब मैं खोल दिया तब सही हो गया। और देख सकते हैं आप ये जो बोर्ड है, इस बोर्ड को मैं टेस्ट किया पिक्चर ट्यूब में तो सेम ही रिजल्ट मिल रहा है, यानी जो बोर्ड है बोर्ड हमारा सही है, क्योंकि मैं दो बोर्ड इसमें टेस्ट किया। तो गाइड्स इसका जो ख़राब है, इसका पिक्चर ट्यूब के अंदर ख़राब हो रहा है, यानी शॉर्ट हो रहा है चलते चलते। तो इसका सॉल्यूशन मैं आज आपको बताऊंगा, हंड्रेड परसेंट आपका जो PROBLEM है वो सॉल्व हो जाएगा। ओके, तो देखते रहें आप पूरा वीडियो ध्यान से। आप क्या करेंगे, इसका जो पिक्चर ट्यूब का शॉर्ट को आपको सारना पड़ेगा। ओके, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसके लिए सिंपली आपको एक मल्टीमीटर का, सॉरी एक एसी कॉर्ड का ज़रूरत पड़ेगा और एक बेस का। ओके, तो मैं आपको थ्योरी भी, थ्योरी भी करके दिखाऊंगा, तो वो बाद में मैं कर लेता हूँ, आपको प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं, उसके बाद मैं थ्योरी करूँगा। ओके, तो ये रहा हमारा बेस। और आप एक बात आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि इसके जो बेस का पिन होता है टोटल नौ पिन होता है। तो नौ पिन में से हम लोग क्या करेंगे, दो पिन हमारा जो एक्स्ट्रा दिया है कंपनी ने, दो यानी इस पर का एक पिन और इस पर का एक पिन, दो पिन छोड़ देना है, बस रहेगा सात पिन। जो सेवन पिन रहेगा इसमें से क्या होगा आपको दिखाते हैं। तो बस आपको ऐसे ही करना है, मैं जो एक बेस दे दिया, आप फास्ट यानी जो नौ पिन है उसका दो दो पिन बाद दीजिए आप, अब रहेगा सात पिन, ठीक है। तो इस सातों पिन से अब ऊपर से एक त, एक से गिनिए, तो ऊपर का जो फास्ट पिन होगा वो रहा हमारा ब्लू कलर के लिए। आपको दिखाते हैं बहुत अच्छा से, आ, कैमरा थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं, आप देखिए आपको दिख रहा होगा। तो गाइड्स देखिए एक रहा हमारा ब्लू कलर फास्ट, और उसके बाद सेकंड रहा हीटर और ग्राउंड। तो क्या करना है गाइड्स, हीटर और ग्राउंड को शॉर्ट कर देना है, क्योंकि एसी लाइन जब आप देंगे यहाँ पे तो क्या होगा, जो अंदर फिलामेंट है वो कट सकता है, क्योंकि अंदर में ये आपस में एक फिलामेंट यानी बल्ब के थ्रू रहता है। तो आपको बाहर में इसको शॉर्ट करना पड़ेगा, नहीं तो अंदर का जो फिलामेंट है वो कट सकते हैं, यानी पिक्चर ट्यूब का लाइट नहीं आएगा बाद में, ये भी हो सकता है। तो आपको फाइनली करना ही पड़ेगा, जो हीटर का जो पिन है ग्राउंड और हीटर का, ये दोनों को आपको शॉर्ट करना पड़ेगा। अब इस दोनों को शॉर्ट करके देखिए मैं इसको शॉर्ट कर दिया, बस मैं जैसे कर रहा हूँ आपको ऐसे ही करना है। तो आपका काम आशा करता हूँ कि हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन हो जाएगा इसका।
अब रहा हमारा मल्टी यानी एसी कॉर्ड, ओके। तो इस एसी कॉर्ड को आपका जो वहाँ पे आपने जो शॉर्ट किया ग्राउंड और हीटर को, उसके साथ एक वायर को देना पड़ेगा एसी कॉर्ड का। और इसके लिए आपका सीरीज लैंप होना बहुत ज़रूरी है, वो लगेगा मस्ट। तो आपका देखिए मैं एसी लाइन एसी लाइन दे दूँगा एक वायर जो हीटर के लाइन है उसमें, और एक वायर को क्या करूँगा, इसका जो आर जी और ब्लू कैथोड यानी रेड कलर, ग्रीन कलर और जो ब्लू कलर है इसके साथ पॉइंट पॉइंट करेंगे, यानी कनेक्ट करेंगे एक एक करके। और बचा जी टू और जी वन यानी फोकस का और स्क्रीन का, तो इसमें आपको नहीं देना है, आपको बस कलर में देना है हीटर के साथ। बस गाइस मैं जैसे कर रहा हूँ आपको ऐसे ही करना है। तो देख लीजिए। तो चलिए मैं फर्स्ट टाइम करता हूँ क्या, जो हमारा रेड कलर का PROBLEM आ रहा है इसलिए रेड कलर में एक वायर कनेक्ट कर देता हूँ एसी कॉर्ड का। ओके, तो फाइनली काम हो गया, एसी कॉर्ड में कनेक्ट कर दिया इसमें। अब क्लियरली आपको दिखाते हैं और आप समझने की कोशिश कीजिए मैं जैसे कर रहा हूँ। ओके, तो गाइस देख सकते हैं आप, एक रेड कलर में और एक जो हीटर के लाइन पे मैं एसी कॉर्ड दे दिया। और ये रहा हमारा जो सीरीज बल्ब। अब इस बल्ब में सीरीज में आपको देना है जो एसी कॉर्ड है। अब आप क्या करेंगे, इसमें सीरीज में अगर देंगे तो वहाँ पे अगर कैथोड शॉर्ट रहेगा तो ये जो बल्ब है एक ग्लो हो जाएगा, और अगर थोड़ा सा थोड़ा सा भी होगा, थोड़ा सा शॉर्ट होगा तो क्या होगा, अंदर अंदर ही ये छोड़ देगा। जो वहाँ पे डैम्प वगैरह जम जाते हैं, सल्फर वगैरह जम जाते हैं वहाँ पे पिन, जो कलर का पिन और हीटर का ग्राउंड के साथ जो पिन रहता है उसमें, तो वो छोड़ देगा अगर आप सीरीज लाइन पे इसको फायरिंग करेंगे तो। तो गाइड्स देखिए बल्ब हमारा नहीं जा रहा है। अब आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है या फिर नहीं, जो एसी लाइन है। तो आप देख सकते हैं मल्टीमीटर पे आपको दिखाते हैं, देखिए दो सौ अड़चालीस वोल्ट यानी अढ़ाई सौ तक वोल्टेज आ रहा है, दो वोल्ट कम है। तो एसी लाइन तो इनपुट हो रहा है। आप क्या करेंगे, अब आपको थोड़ा सा हिलाना पड़ेगा, थोड़ा सा कुछ लीजिए आप, या फिर आप फिंगर से भी कर सकते हैं। तो इसको थोड़ा सा हिलाइए और इसमें आ, मतलब हिलाने से क्या होता है, आ, थोड़ा सा आपको बेस में मारना पड़ेगा। तो इसमें क्या होता है, अगर थोड़ा सा भी आ, अंदर में लूज रहेगा तो फायरिंग होगा। फायरिंग होने से क्या होगा, जो हमारा शॉर्ट है वो ठीक हो जाएगा। तो देखिए मैं कर रहा हूँ जैसे, आपको बस ऐसे ही करना है। तो देखिए RED COLOR में मैं दे दिया, लेकिन यहाँ पे कुछ भी नहीं आया, यानी हमारा जो सीरीज बल्ब है वो नहीं ग्लो हुआ। अब क्या, आप क्या करेंगे गाइड्स, एक एक जो अब RED COLOR का हो गया, अब जो ब्लू कलर है इसमें देंगे एक वायर, और वो जो वायर है ग्राउंड में यानी हीटर के लाइन पे, उस वायर को आपको हाथ देना देना नहीं है, वो वहीं पे ही रहेगा। बस एक वायर को जगह जगह पे यानी तीनों कलर पे देना पड़ेगा। तो देख लीजिए मैं ब्लू कलर में अब दे दिया, अब ब्लू कलर में देंगे और सेम काम आपको ऐसे ही करना है, मैं जैसे कर, कर रहा हूँ सीरीज में दे दिया। और थोड़ा सा आपको कुछ भी लेके इसमें थोड़ा सा हिलाना पड़ेगा इसको, जो बेस है, क्योंकि आपको पहले भी बोला कि इसमें अगर थोड़ा सा लूज रहेगा अंदर में तो ये आपस में शॉर्ट होगा, और जो जब भी ये शॉर्ट होगा तभी ये जो सल्फर वहाँ पे जमा होता है वो छोड़ देगा, और जो कलर का PROBLEM आ रहा है आपका वो सॉल्यूशन हो जाएगा। बस आपको ऐसे ही करना है। तो गाइड्स यहाँ पे भी कोई रिजल्ट नहीं मिला, तो यहाँ से भी खोल लेते हैं। अब इसको ग्रीन कलर में देंगे और ग्रीन कैथोड में इसको कनेक्ट करके देखते हैं इसका कोई रिस्पॉन्स आता है या फिर नहीं, क्योंकि हमारा सीरीज बल्ब जो है RED COLOR में दे दिया लेकिन ग्लो नहीं हुआ। अब क्या होता है गाइड्स, आप देखते हैं कि इसमें ग्रीन कलर में कोई शॉर्ट वगैरह होता है या फिर नहीं। तो देख लीजिए मैं जैसा कर रहा था ऐसे ही आपको करना है। तो देखिए थोड़ा सा हिला रहा हूँ लेकिन कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। ओके, कुछ नहीं फ़र्क पड़ रहा है। तो आप क्या करेंगे, आप देखिए सीरीज यानी शॉर्ट कर रहे हैं, देखिए बल्ब ग्लो हो रहा है। ओके, तो अगर अंदर में शॉर्ट रहेगा तो बल्ब ग्लो होगा, तो हमारा जो बल्ब है वो ग्लो नहीं हुआ, इसका मतलब है अंदर में शॉर्ट कुछ भी नहीं है। तो गाइड्स इसका जो PROBLEM था वो तो पिक्चर ट्यूब से ही था, क्योंकि थोड़ा सा शॉर्ट है इसलिए जब भी मैं कनेक्ट करता हूँ तभी ये छोड़ देता है। ठीक है, हो सकता है छोड़ दिया इसने जो शॉर्ट था।
अब फिर से मैं RED COLOR में दे रहा हूँ शॉर्टिंग के लिए इसका, क्योंकि RED COLOR का हमारा PROBLEM आ रहा है, RED COLOR कैथोड शॉर्ट हो रहा है, स्क्रीन पे रिटेक्स लाइन और RED COLOR आ रहा है, और जो रेड का वोल्टेज है रेड कैथोड का, वो वोल्टेज भी नील हो रहा है, यानी कुछ भी वोल्टेज नहीं दिखा रहा है। तो देखिए सीरीज बल्ब ग्लो हो रहा है, मैं जैसे टच कर रहा हूँ तो बस ऐसे ही यहाँ पे देखिए मैं हिला रहा हूँ, कोई भी चेंजेस नहीं है। ओके, लेकिन फॉल्ट तो यहाँ पे ही है, पिक्चर ट्यूब के अंदर ही है। तो हो क्या रहा है गाइड्स, इसके अंदर थोड़ा सा सल्फर वगैरह जमा हुआ था, वो क्लीन हो चुके हैं, जो बल्ब भी ग्लो नहीं हुआ क्योंकि इतना ज़्यादा शॉर्ट नहीं था। ओके, तो आप पूरा कोशिश कीजिए, मैं जैसे कर रहा हूँ बस ऐसे आपको करना है। पूरा आप ध्यान से कीजिए काम, क्योंकि यहाँ पे जो ज़्यादा ज़ोर से नहीं मारना है इसमें, क्योंकि ये टूट जाएगा। यहाँ पे बहुत नाजुक हिस्सा होता है पिक्चर ट्यूब का, बहुत सावधानी से आपको करना पड़ेगा। ओके, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है गाइड्स, क्योंकि वीडियो लंबा होने से भी होने से आपको कुछ मिलने वाली है नॉलेज यहाँ से। तो गाइड्स आप लोगों के लिए मैं वीडियो बनाया जो लंबा हो गया, लेकिन आपको बहुत नॉलेज मिलेगा यहाँ से। तो आप देखते रहिए वीडियो पूरा ध्यान से और पूरा देखिए, तो आपको समझ में आ जाएगा ये जो कलर पिक्चर ट्यूब का जो कैथोड में शॉर्ट होता है पिक्चर ट्यूब का अंदर, एक कैसे सॉल्यूशन होता है इसका। तो देख सकते हैं आप, मैं इसका बोर्ड को कनेक्ट कर रहा हूँ और आपको पिक्चर इसका दिखाते हैं कि इसका पिक्चर अभी कैसे आ रहा है। तो गाइड्स इसमें सेट पे लाइन दे दिया मैं, और लाइन देने वक्त अब आपको जो कलर इसका PROBLEM आ रहा था, कलर का वोल्टेज नहीं आ रहा था, RED COLOR का नहीं आ रहा था वोल्टेज, अब दिखाएंगे आपको। तो देख लीजिए यहाँ पे जो वोल्टेज, यहाँ पे जो कलर है यानी पिक्चर है बेस, वो तो अभी सही आ रहा है। ओके, तो पिक्चर हमारा सही हो चुके हैं। अब आपको इसका थ्योरी पे लेके आते हैं कि इसके अंदर क्या होता है। तो मान लीजिए गाइड्स ये हमारा रहा जो मैं ड्राइंग कर रहा हूँ यहाँ पे, ये रहा हमारा पिक्चर ट्यूब। ओके, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ये पिक्चर ट्यूब।
ओके, आपको पूरा ध्यान से समझना है, मैं जैसे बोल रहा हूँ आपको। और ये रहा हमारा तीनों कलर, ब्लू, रेड, ग्रीन और रेड, ठीक है। ये जो हमारा तीन कलर है ये जा रहा है पिक्चर ट्यूब के अंदर। और क्या हो रहा है, यहाँ से दो लाइन जाता है पिक्चर ट्यूब के अंदर, एक हीटर का और एक ग्राउंड का। ओके, और एक रहा जी टू और जी वन। तो आपको जी टू और जी वन में नहीं ध्यान देना है क्योंकि इसका अभी क्लास नहीं है। ओके, इसको छोड़ देना है क्योंकि हमारा RED COLOR SHORTING हो रहा है, ये शॉर्टिंग के बारे में आपको बोल रहा हूँ। तो देखिए हीटर का लाइन और जो ग्राउंड है इसमें फिलामेंट जलता है, तभी जो रोशनी आता है पिक्चर ट्यूब में लाइटिंग, वो लाइटिंग आता है। अगर ये फिलामेंट नहीं जलेगा तो नहीं आएगा, अंदर में कुछ बल्ब जैसा रहता है। ओके, तो क्या करना है गाइड्स, यहाँ पे आपको शॉर्ट कर देना है बाहर, जो हीटर और ग्राउंड का पिन है इसको शॉर्ट कर देना है, क्योंकि अगर शॉर्ट नहीं करेंगे आप तो अंदर जो फिलामेंट जलता है, एसी लाइन आप जब भी फायरिंग कर सकते हैं तो ये जो उसका फिलामेंट है वो कट सकता है, इसलिए आपको शॉर्ट कर देना है बाहर हीटर और ग्राउंड को। और आप क्या करेंगे, अब आपको एसी कॉर्ड लेना है। तो देखिए मैं एसी कॉर्ड को क्या कर रहा हूँ, एसी कॉर्ड के मिडिल पे एक बल्ब लगाना पड़ेगा, यानी सीरीज लाइन करके आपको देना पड़ेगा। तो अब अगर आप अगर आप, आपके पास बल्ब नहीं है, यानी सीरीज लैंप नहीं है, तो आप यहाँ पे बल्ब लगाएंगे, ये ज़रूरी है, ये तो आपको मस्ट लगाना पड़ेगा। और अगर आपके पास सीरीज लैंप है तो बल्ब लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो देख लीजिए गाइड्स, एक लाइन सीरीज, एक लाइन एसी लाइन का मैं दे दिया हीटर के लाइन पे, और एक चला गया हमारा जो कलर है। ओके, तो आप ड्राइंग देख सकते हैं, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और आप अच्छे से समझिए इसको। तो देखिए जैसे ही शॉर्टिंग होगा तभी ये बॉल जो है ये ग्लो हो जाएगा। तो आप इसको छोड़ देते हैं, आप, आप RED COLOR में देंगे। अगर इसमें शॉर्टिंग नहीं रहेगा तो RED COLOR में एक बार पॉइंट आपको देना पड़ेगा, मैं जैसे प्रैक्टिकली आपको करके दिखाया। और उसके बाद आपको जो और कलर है यानी तीन कलर में देना पड़ेगा एक एक करके। ओके, तो बस आप समझिए अच्छे से इसको, ऐसे ही आपको करना है और कुछ नहीं है, बस आपका PROBLEM जो है वो सॉल्यूशन हो जाएगा। तो अभी तक आप देख सकते हैं इसका पिक्चर जो है वो सही चढ़ रहा है, अभी तक कोई फॉल्ट इसका नहीं दिखाई दिया। ओके, तो देखते रहिए गाइड्स ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।